वाजी पे खड़ी होती सरकार का हेलिकॉप्टर नदीम अंसारी के लिए गया तो अंकिता के लिए क्यों नहीं गया वो बच्ची मरने वाली नहीं थी किसी इस्थिती में अंकिता मरने वाली नहीं थी अंकिता का बयान अंकिता का वीडियो पूरे देश ने देखा है वो बोल पास अभी टाइम नीए इस दरवाजे पर आकर खड़े होने का आपके पास टाइम नहीं आपका भाई यहां से MLA या जीता हुआ इस दर्वाजे पे आना उनका धर्म बनता है उनकी जिम्मेदारी बनती है उनका कर्तव बनता है इस दर्वाजे पे आके परिवार के कंदे पे हाथ रखना ये मुख्यमंत्री का मुख्यमंत्री के भाई का धर्म बनता है और मेरे को ये कहना है कि आज ये प पीएफाई का एंगल सामने आ रहा है, बांगला देशी कट्टर पंथी इसलामिक संग्ठनों का एंगल सामने आ रहा है, लव जिहाद के एंगल से इसकी जाच होनी चाहिए, ये लव जिहाद का मामला है, इसकी जाच क्यों नहीं की जारी लव जिहाद के एंगल से, आप इसक तो रफा-दफा करने चुना हुआ विधायक बोल रहा है कि मामला हो गया शारुक की गिरफदारी पे मामला खतम होगा क्या मास्टरमाइंड क्यों कौन है ट्रेनिंग देने वाला कौन है ऐसे पेट्रोल डालके आग लगाना बिना ट्रेनिंग का काम नहीं है यह किसी सिर्फि करे आशिक का काम नहीं है यह सुनियोजित मर्डर है इसमें लौजिहात के एंगल से जाच होनी बहुत जरूरी है और यह समझना होगा कि जो भी लोग इस मामले पर पड़दा डालने की कोशिश कर रहे हैं वह तुष्टी करन की वह गलती कर रहे हैं जिसकी कीमत हम सब की बेटियों को और बहनों को चुकानी पड़ेगी यह मैं यहां पर कहना चाहता हूं क्यों क्यों कोई एक्षिन नहीं भी आगया आप के लिए पूछने के लिए हम लोग यहां पर आए हैं और यह पूछने के लिए आए आप तो बिटिया नहीं रही ना अब इस दरवाजे पर आप नहीं आ सकते क्या दो बूंद आसू आपकी आखों में नहीं दिख रहे आपका मले यहां से गायब है इलाके से यह लूइस मरांडी जी खड़ी है परि बैठे हुए हैं यह बहुत गंभीर सवाल हैं और पूरा देश अज दुमका की तरफ देख रहा है